Greetings, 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 my V family all over the world. मैं आपका chief Week 44 में आपका स्वागत है। तो ये रैंक एडवांसमेंट का पहला हफ्ता है। मुझे आशा है कि आप लोगों ने मेरा इंस्टा लाइव देखा होगा और जैसे कि मैंने आप सबसे वायदा किया था we kids और we teen age वालों के लिए मैंने अपना पहला वीडियो अक्टूबर महीने का किया है, जो कि we kids और we teen age वालों के लिए है और ये अवेलेबल है we tube plus पर, राइट। तो प्लीज़ इसे देखें और देखने के बाद फिर अपने बच्चों को भी दिखाएं अगर आपको कुछ उसमें से फ़िल्टर करना है। पर मैंने मुझे जो कहना था मैंने सब कुछ कहा है, ऑल राइट, ओके। तो अपने बच्चों के साथ इसे शेयर करें। और इसके अलावा और क्या हो रहा है गाइज, ये दिवाली है, दीपावली का हफ्ता है। तो मैं आपका chief और आप मेरा वेडनेसडे मैसेज देख रहे हैं और मैं इसे ट्यूसडे को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आप इसे बुधवार को देखेंगे। और पूरी दुनिया में लोग अभी से दीपावली सेलिब्रेट कर रहे हैं, जैसे कि साउथ में ऐसा कहते हैं, और हम मलेशिया में सेलिब्रेट करेंगे इसे थर्सडे को। तो सभी लोगों को मैं आपका chief विश कर रहा हूँ हैप्पी दिवाली, हैप्पी दीपावली। आपको, आपके परिवार को, आपके डाउनलाइंस को, आपकी पूरी टीम को गाइस सेलिब्रेट करें, एंजॉय करें। पर ये कभी भी ना भूलें कि आप एक नेटवर्कर हैं, एक एंटरप्रेन्योर हैं और आपको फोकस रहना होगा। आप बिल्कुल भी स्विच ऑफ ना हो, बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्टेड ना हो। और दिवाली के दौरान प्रॉस्पेक्ट्स को ढूंढें, ओके। और जो लोग स्विच ऑफ हो गए हैं उन्हें दोबारा से जगाएं दिवाली में। तो बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, ओके। पर मुझे माफ़ कीजिए, यही रियलिटी है कि अगर आप मैक्स आउट होना चाहते हैं एक दिन, तो आपको हर दिन स्विच ऑन रहना होगा। सभी त्योहारों पर, वैलेंटाइन डे पर, क्रिसमस, दिवाली, ईद, ये सब त्यौहार ज़रूरी हैं, पर इसको अपना डिस्ट्रैक्शन ना बनने दें। तो ये इतना सिंपल है। तो आप सबको दिवाली की शुभकामनाएं मेरे परिवार की ओर से और जापा और दातुश्री विजय के बिहाफ पर। मैं आशा करता हूँ आप सबका बहुत ही बेहद खूबसूरत दिवाली सेलिब्रेशन होगा आपकी टीम और आपके परिवार वालों के साथ। तो ये मेरा वेडनेसडे मैसेज है, ओके। तो आज मैं अपने ऑफिस में बैठा हूँ और मैं बहुत अमेजिंग लोगों से मिला, कॉर्पोरेट वॉरियर से और we partner कलाई से, और हम लोग साथ में मिलकर फाइनल टचेस दे रहे थे अगले साल जो जो हमें करना है उसकी प्लानिंग में। तो हम अभी से सब कुछ प्लान कर रहे हैं और दिसंबर में कलाई चाहती है कि मैं दोबारा से welcome video record करूं और नया 8 बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक भी। तो मुझे पता है, मैं आप लोगों से प्रॉमिस कर रहा हूँ, मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं दिसंबर में बैठूंगा और पूरे डिसिप्लिन और कमिटमेंट के साथ इन वीडियोस को रिकॉर्ड करूंगा। और आज मैं बात करना चाहता हूँ कि ऐसी चीज़ के बारे में जो मैंने बहुत समय पहले सीखी थी, जिसे कहते हैं ऑनरशिप। और बहुत सारे लोग इस शब्द को यूज़ करते हैं जिसे कहते हैं ऑनरशिप। तो जब आप अपनी नेटवर्क मार्केटिंग की जर्नी, एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी की शुरुआत करते हैं, तो मेरे हिसाब से एक सबसे बड़ी गलती जो आप ज़्यादातर करते हैं वह कि आप इस जर्नी में आते हैं उसी पुराने एम्प्लॉय वाली मेंटेलिटी के साथ। घबराइए मत, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि जिस समय आप यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होते हैं और उसके बाद जब क्यूनेट में ज्वाइन करते हैं, तो इस पूरे समय में 99.99% लोग ज़्यादातर एम्प्लॉयज़ थे, किसी और के लिए काम कर रहे थे। तो आपकी इस प्रकार की माइंडसेट बन गया कि हाँ, आप एक एम्प्लॉय हैं। और फिर जब आप उस डिसीजन को लेते हैं और क्यूनेट में साइन अप होते हैं, तो आप एक बिजनेस के मालिक बन जाते हैं।
और अब आप अपने आप को एक नेटवर्कर कह सकते हैं और आप अपने आप को एक डायरेक्ट सेल एक्सपर्ट कह सकते हैं और आप अपने आप को एक आईआर कह सकते हैं और आप अपने आप को एक कुंबाया ब्रदर सिस्टर भी कह सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पर मुद्दे की बात तो ये है, जैसे कि दातुश्री विजय ने मुझे कहा कि अब आप एक बिजनेस के मालिक हैं, तो बहुत सारे लोग आपको मिलाकर जो गलती करते हैं वह ये है कि आपको पता नहीं होता कि बिजनेस ऑनर क्या है। आप कभी भी पहले बिजनेस के मालिक नहीं बने थे, ऑल राइट, और अब आप इस बिजनेस के मालिक बन रहे हैं, पर अभी भी आपका वह माइंडसेट शिफ्ट नहीं हुआ है, अभी भी आपका वो पैराडाइम शिफ्ट नहीं हुआ है, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग कोई ट्रेडिशनल तरीके का बिजनेस का मालिक बनना नहीं है। क्या आप समझ रहे हैं कि ये कोई ट्रेडिशनल तरीका नहीं है, क्योंकि अभी भी आप एक घर से किए जाने वाले बिजनेस के ऑनर हैं। आपका एक ट्रैकिंग सेंटर है, पर आपकी कोई बिल्डिंग नहीं है, आपके कोई वर्कर्स नहीं है, कोई सप्लाई चेन नहीं है, कोई आईटी डिपार्टमेंट नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। बस आपके पास आपका फ़ोन है, आपका ट्रैकिंग सेंटर है और आपका क्यूनेट ऐप है और आप इस बिज़नेस को कर रहे हैं। पर प्रॉब्लम ये है कि लोग इस बिज़नेस को इतनी रिस्पेक्ट नहीं देते, एक बिज़नेस के तौर पर इसे इतनी रिस्पेक्ट नहीं देते, इसलिए उनकी मानसिकता में परिवर्तन नहीं होता कि हाँ वह एक बिज़नेस के मालिक हैं। और जब तक आप ये ऑनरशिप नहीं लेते और जब तक आपकी मानसिकता में परिवर्तन नहीं होता कि हाँ मैं एक बिज़नेस का मालिक हूँ, तो आप हमारे इस बिज़नेस में सफल नहीं हो पाएंगे। जब तक आप बस इधर उधर घूमते रहेंगे और कहेंगे कि हाँ मैं ट्राई कर रहा हूँ क्यूनेट को और मैं ये ये करने की कोशिश कर रहा हूँ, पर मैं एक बिज़नेस ऑनर नहीं हूँ, तो इसलिए मेरे पीछे दोहराएं कि आप एक बिज़नेस के मालिक हैं, ऑल राइट। और मैं आपको ये एक्सप्लेन करता हूँ कि क्यों ये महत्वपूर्ण है इस माइंडसेट को चेंज करना, क्योंकि आपका ट्रैकिंग सेंटर वो बस एक कंप्यूटर में डॉट की तरह है, पर उसका पोटेंशियल है कि आपको साल का मिलियन डॉलर कमा कर दे सकता है। तो इस बात को अपने अंदर दिमाग में बैठने दें। मैं जानता हूँ ऐसे we partners, A V Ps, we council को जो एक साल का कई मिलियन डॉलर कमा रहे हैं अपने उस ट्रैकिंग सेंटर से जो क्यूनेट ने उनको दिया। उनके कोई इस तरह के ऑफिस नहीं है, उनके कोई हज़ारों एम्प्लॉयज़ नहीं हैं, बस उनके हज़ारों बिजनेस पार्टनर्स हैं जिनको डाउनलाइंस कहते हैं, और वह अभी भी ऑपरेट करते हैं अपने multi million dollar profitable business को, बस अपने दो फ़ोन की मदद से या फिर आईपैड से या फिर जूम अकाउंट से, ऑल राइट। और वह सक्षम है दुनिया में कुछ कंट्रीज़ घूमने के और स्टेज पर जाने के, या फिर कॉफ़ी शॉप में जाकर लिविंग रूम में बैठकर लोगों से बात करने के। पर यहाँ पर चैलेंज की बात ये है कि लोग इस बिज़नेस को एक सीरियस बिजनेस के तौर पर अपनाते नहीं हैं, पर मुझे उनकी परवाह नहीं, पर आपको इसे एक सीरियस बिजनेस के तौर पर अपनाना होगा। तो आप एक बिजनेस के मालिक हैं और अगर आप ऑनलाइन चेक करते हैं या फिर कुछ किताबें पढ़ते हैं और देखते हैं कि बिजनेस ऑनर्स बड़े एक अलग तरीके से ज़िंदगी जीते हैं, एम्प्लॉयज़ की तरह नहीं होते। देखिए, बिजनेस के जो मालिक होते हैं उनके पास ये लग्जरी नहीं होती कि वो चिल आउट करें और एक नॉर्मल लाइफ जिएं। और हाँ, मैं इसे कहते हुए बहुत सॉरी फील कर रहा हूँ, पर आपने अभी अभी बिजनेस की शुरुआत की है, आपने अभी अभी साइन अप किया है, तो घबराइए मत, क्योंकि आपके कमिटमेंट का लेवल, आपके बिजनेस ऑनरशिप माइंडसेट का जो लेवल है वो धीरे धीरे समय के अनुसार बढ़ता जाएगा।
पर ये जितनी जल्दी होगा उतने ज़्यादा सफल होंगे आप क्यूनेट में। तो जब मैं 22 साल में साइन अप हुआ था तो मैं बहुत बेपरवाह टाइप का बंदा था। चलो कुछ प्रेजेंटेशन करते हैं, लोगों ने साइन अप किया और मैंने पैसा कमाया। पर जब मैं अपने मेंटर, अपने अपलाइन द ग्रेट वन दातुश्री विजय के साथ बैठा और उन्होंने मुझे एक्सप्लेन किया मिलियनर मेंटेलिटी के बारे में, सीईओ की मेंटेलिटी के बारे में, एक बिजनेस के मालिक की मेंटेलिटी के बारे में, तो मैंने कहा वाओ। तो उस रात मैं वापस गया और ठीक से सो नहीं पाया। ऑल राइट, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा एक बस बेपरवाह और मज़े में रहने वाला बंदा था। चलो देखते हैं क्यूनेट में क्या होगा, ऐसी सिचुएशन थी। और अब मैं एक सीईओ हूँ तो मुझे अब ऑनरशिप लेनी ही होगी। ऑल राइट, वह सब मेरे डाउनलाइंस हैं और मैं उनकी सफलता के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, तो मैं कभी भी स्विच ऑफ नहीं हो सकता और मैं बेकार की बहानेबाजी के ऊपर निर्भर नहीं रह सकता जिसपे बाकी लोग डिपेंडेंट होते हैं। मैं ऐसे नहीं कह सकता कि हाँ एक हफ्ता मैं रीचेबल नहीं हूँ, मैं दिवाली सेलिब्रेट करना चाहता हूँ। तो मैं ऐसी चीज़ें नहीं कर सकता जो नॉर्मल लोग नॉर्मल चीज़ें करते हैं, क्योंकि मैं बिजनेस का मालिक हूँ और आज तक भी मैं एक बिजनेस ऑनर हूँ। तो अगर आप मैक्स आउट होना चाहते हैं और अचीव करना चाहते हैं उन सपनों को जो आपकी ड्रीम लिस्ट में हैं, और अगर आप फाइनेंशियल फ्रीडम को पाना चाहते हैं तो wake up and smell the coffee. ये कोई मज़े वाली और गेम्स वाली बात नहीं है। इस जर्नी को एंजॉय करें। हाँ, ये बहुत एंजॉयबल जर्नी है, आपको मज़ा आएगा। हाँ, पर आपको मज़ा आएगा एक बिजनेस ऑनर होने के नाते, क्योंकि ये बिजनेस अब आपका है। और मैंने ये उदाहरण कई बार दिया है और मैं दोबारा इसे कह रहा हूँ उन लोगों के लिए जो मेरा वेडनेसडे मैसेज देख रहे हैं पहली बार या दो चार बार देखा है। तो अगर आप एक बिजनेस के मालिक होते हैं ट्रेडिशनली, तो क्यों वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा कमिटेड लाइफ जीते हैं? क्योंकि उन्होंने बहुत सारा पैसा लगाया होता है, उनको बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है, टू थाउजेंड यूएस डॉलर या वन थाउजेंड यूएस डॉलर एक छोटा सा रेस्टोरेंट स्टार्ट करने के लिए। पर नेटवर्क मार्केटिंग के साथ प्रॉब्लम ये है कि आप एक ट्रैकिंग सेंटर के मालिक बन सकते हैं एक सात सौ डॉलर का प्रोडक्ट लेकर। और मैं हमेशा ही कहता हूँ क्यूनेट से कि मुझे एक दिन क्यूनेट ज्वाइन करना पड़े और उसके लिए मुझे पच्चीस हज़ार डॉलर के प्रोडक्ट्स खरीदने पड़े, तो फिर तब लोग बहुत जल्दी स्विच ऑफ नहीं होंगे और तब लोग बहुत जल्दी ये बहानेबाजी के पीछे नहीं छुपेंगे, ना ही वीकेंड्स पर बहुत आसानी से मौज मस्ती करेंगे। पर नेटवर्क मार्केटिंग एक एक्सेसिबल एंटरप्रेन्योरशिप है, सबकी पहुंच में है। तो आप नेटवर्क मार्केटिंग में एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं हमारे साथ क्यूनेट में, और उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्या छः सौ, सात सौ, आठ सौ या फिर दो हज़ार डॉलर तक, या ज़्यादा से ज़्यादा तीन हज़ार डॉलर। तो ये बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है और इतने से आपके अंदर वह क्लिक नहीं होता। इतना तो आपके स्टारबक्स का बिल होता है आपका और आपके गर्लफ्रेंड का साल भर का। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं या नहीं? ऑल राइट। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि आप बाकी उन एंटरप्रेन्योर्स की तरह नहीं हैं जो रात रात भर जगते हैं कि कैसे इसको करें, क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या खोएंगे।
और इसी वजह से कमिटमेंट के उस लेवल को आपके अंदर इंस्टिल करना पड़ता है, आपके अपलाइंस के द्वारा, मेरे द्वारा, जापादा तो श्री विजय के द्वारा। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं? पर अगर आप हंड्रेड थाउजेंड डॉलर लगाकर ट्रेडिशनल बिजनेस की शुरुआत करते हैं, जिसके लिए आप लोन लेते हैं या अपने घर को गिरवी रखते हैं, ऑल राइट, और चलिए मान लेते हैं कि आप एक रेस्टोरेंट चला रहे हैं, ओके, और आप हर दिन अपने रेस्टोरेंट को ग्यारह बजे बंद करते हैं, तो सबसे पहले तो आपका रेस्टोरेंट सातों दिन खुला रहेगा और दिवाली पर भी खुला होगा। मुझे विश्वास कीजिए आप खोलेंगे, आपकी हिम्मत ही नहीं होगी स्विच ऑफ होने की, क्योंकि हंड्रेड थाउजेंड डॉलर की वो तलवार आपके सिर पर लटक रही है। तो मान लीजिए आप रेस्टोरेंट की शुरुआत करते हैं और रात की ग्यारह बजे आप सब कुछ समेट कर क्लोज कर रहे होते हैं। मैं ये एग्जांपल बहुत बार यूज करता हूँ। तो आप अपना डोर बंद कर रहे हैं, बिल्कुल चक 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 शटर बंद हो रहा है, और एकदम से आप देखते हैं पचास लोग आपके रेस्टोरेंट की तरफ आ रहे हैं और वे आपसे पूछते हैं कि क्या आपका रेस्टोरेंट खुला है? तो क्या होगा आपका जवाब? बताइए क्या होगा आपका जवाब? आपका जवाब होगा हाँ हमारा खुला है। वो कहेंगे क्या आप बंद नहीं कर रहे हैं शटर को? कहेंगे नहीं नहीं भाई, मैं तो इस शटर को टेस्ट कर रहा था। और फिर आप सबको अंदर लाएंगे, स्टोव चालू करेंगे और एप्रन पहनेंगे और कुकिंग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास कोई चॉइस नहीं है, आपके पास कोई बैकअप प्लान नहीं है। आपने अपना घर गिरवी रखा है, आपने सब कुछ अपना लगा दिया है दांव पर, तो ये बिजनेस सफल होना ही चाहिए, क्योंकि इसके अलावा कोई और दूसरा रास्ता नहीं है, कोई प्लान भी नहीं है। तो वहां पर ये इंटेंसिटी का लेवल होता है। तो आपको इसलिए पता है कि ऐसे बहुत सारी सफलता की कहानियां हैं ट्रेडिशनल बिजनेस में। क्या आप समझ रहे हैं? तो इसलिए आपको जागृत होना होगा, wake up and smell the coffee, कि ये आपका बिजनेस है, आपके पास दूसरा कोई बैकअप प्लान नहीं है। या फिर कोई है कहीं आपके दिमाग में आप सोच रहे हो कि अगर मैं नहीं कर पाऊंगा तो मैं दोबारा जॉब कर लूंगा, पर क्या आपको ये पक्का है कि आप उस लाइफ में दोबारा जाना चाहते हैं? Go to work come back home वाली लाइफ में, और आप अपने ड्रीम्स पर गिव अप करना चाहते हैं? तो जितना ही हम ट्रेडिशनल बिजनेस नहीं हैं, पर मैं फिर भी ट्रेडिशनल बिजनेसमैन और बिजनेस वुमेन के जो माइंडसेट है उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ, उनका कमिटमेंट का लेवल मैं आशा करता हूँ कि आप सब में भी मैं वही लेवल डाल सकूं। तो देखिए उनके पास खोने को कितना कुछ है वहां पर, इसलिए वह कभी भी स्विच ऑफ होने की हिम्मत नहीं करते, क्योंकि बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया है, इसलिए वो कभी स्लो डाउन नहीं होते। पर आपके पास खोने को ज्यादा कुछ नहीं है, तो इसलिए आपको कभी भी नकारात्मक मोटिवेशन के हिसाब से नहीं चलना, आपको सकारात्मक प्रेरणा के हिसाब से चलना है। कि क्यूनेट की अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आई, ये कोई मजाक नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि हाँ ट्राई करके देखता हूँ। हाँ अगर ट्राई करना भी चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं, पर एक पॉइंट पर आकर इस जर्नी में आपको इस बिजनेस को रिस्पेक्ट करना होगा, आपको इस अपॉर्चुनिटी को रिस्पेक्ट करना होगा, गणित के हिसाब से भी और आर्थिक दृष्टि के हिसाब से भी। ऑल राइट, क्योंकि ये एक बेस्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटी है पूरी दुनिया में, क्योंकि आप साइन अप हो सकते हैं कल ही दो हज़ार डॉलर या तीन हज़ार यूएस डॉलर के साथ कुछ प्रोडक्ट्स खरीद कर, पर इसमें आपका पोटेंशियल एक साल का मिलियन डॉलर कमाने का है। और इसमें आपको कोई भी ऑफिस की जगह किराए पे लेने की जरूरत नहीं है, ना कि किसी बंदे को हायर करना पड़ेगा। बस आपके दो फोन या फिर आपका आईपैड और आपकी काबिलियत हमेशा स्विच ऑन रहने की। तो इस पॉसिबिलिटी के बारे में जरा सोचिए, कितना अनबिलीवेबल है ये गाइस, इसके बारे में जरा सोचें। ऑल राइट, और इसके लिए ज़रूरत है कि आप बिजनेस ऑनरशिप लें, और इसके लिए ज़रूरत है कि आप इस फैक्ट को पहचानें कि आप सीईओ हैं अपने ट्रैकिंग सेंटर के।
हाँ, आप एक बिजनेस वुमेन हैं या एक बिजनेसमैन हैं तो उसी हिसाब से एक्ट करें, उसी हिसाब से काम करें, उसी हिसाब से प्राइस पे करें और सारे बहानेबाजी को खत्म कर दें। दुनिया की तरफ उंगली ना उठाएं। ये आपका बिजनेस है, आपकी प्रॉब्लम है, आपकी लाइफ है, आपकी सफलता है। जब आप साल का दो मिलियन डॉलर कमाएंगे तो आपको किसी को देना नहीं होगा, तो अभी प्राइस पे करें, एक बिजनेस ऑनर बने, सीरियसली लें इसे, ऑल राइट, और आप इसमें सफल हो जाएंगे। ये एक फैंटास्टिक टाइम है, ये अपॉर्चुनिटी बहुत बढ़िया है आपके लिए, इसे बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, इसे वेस्ट ना करें। अपना 90% देके और उसके बाद डिसाइड करें कि हाँ ये तो काम नहीं करता। इसे वेस्ट ना करें, अपना 80% देके और फिर डिसाइड करें कि ये काम नहीं करता। इसमें अपना 110% दें और ये काम करेगा। पर पहले आप खुद एक बिजनेस के मालिक बने, बिजनेस ऑनर बने और कभी भी स्विच ऑफ होने की हिम्मत ना करें। और मैंने ये करोड़ों बार कहा है कि नेटवर्क मार्केटिंग में सफलता का क्या सीक्रेट है, मैक्स आउट किंग और क्वीन बनने का क्या सीक्रेट है। तो वह कभी भी स्विच ऑफ ना हो, कभी क्विट ना करें, कभी स्लो डाउन ना हो, कभी भी डिस्ट्रैक्टेड ना हो, ऑल राइट। और दुनिया की ना सुने तो एक दिन दुनिया आपकी बात सुनेगी। कंसिस्टेंट रहें, बस पागलों की तरह लग जाएं, अपने ड्रीम को याद रखें और एक वॉरियर बने, और फिर आप खुद एक सफलता की कहानी बन जाएंगे एक बिजनेस ऑनर बनकर इस नेटवर्किंग के बिजनेस में, जिसे क्यूनेट कहते हैं। क्या आप लोग मेरे साथ हैं?